पब्लिक टीवी आपकी आवाज लालोट के रास्टेत्यक्ष जैन्ट चौधरी ने कहा कि विचारधारा मिलने की वज़य से हमने भाजपा से गठवन्दम किया है इसका उत्देशे ये है कि किसानों को लाव मिले भाजपा प्रत्याशी कुमर सर्वेश सिंग के समर्तन में भीकनपूर में आयुजित जन्ट सभा में जैन्ट ने कहा कि पूर प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंग को भारत रस्न मिलने से कुछ लोगों को परिशानी हो रही है जबकि ये सम्मान पूरे देश के किसानों का है उन्होंने कहा कि NDA सरकार किसानों को लाव देने का काम कर रही है इस बार लोग सभा चुनाओ में NDA गटवंदन चार सो पार के नारे को सिद्ध करके दिखाएगा कहा कि NDA गटवंदन ने जो भूशना पत्र जारी किया है उसमें रालोद के विचारों की अनेकों समानताएं पाई गई है मुरदबाद के पीतलों दोग पर जैन चौदरी ने कहा कि यहां बने पीतल के भरतन और वस्तों पूरे देश के साथ ही विदेशों में भी जाती है इसलिए मुरदबाद का नाम दूर तक जाना जाता है करे देश के खमेरे अरु चितान वर के साथ आज में आया हुआ है कर दिद्न चिंग भारत रचन में ऐसे जब geld कहा है । कि जब तक उनका स्वार था तब तक वनेगे दिन में चोर्डी चन्स हमीत सरक्रावनेலि सब्वास और साल्झें नहीं है और आप ने ये भी देखा होगा कि बहुत लोगों के पेट में दर्व नहीं है बहुत लोगों को समझ नहीं आया ये क्यों कैसे हो गया आपके विचारों को लेके हम लोगों को साथ चलना है और अब कली जो वजना पत्र बीजेपी ने जारी किया तो कुछ ऐसी श्वीर जी कहरें कि जो आज योजना बनती है बेचोली की प्रथा को समाथ कर दिया और उस कारण से बेलबाब नहीं हो सकता चाहे हिंदू हो मुसल्मान हो सिखो किसी भी ज्यार्टी से हो क्योंकि डेता है सब सरकार कर और नहीं विधी के प्रयोग करके योजनाओं का क्रि और जो सरकार चोई साब को भारत रखन दे सकती है वो कोई कसर छोड़ेगी क्या आपके नहीं कोई कसर नहीं छोड़ने वाले तो आप भी कोई कसर मत छोड़िएगा मौसम बदल रहा है जब जब किसान की पकी फसल होती है तो इस तरह क्या सार आते है प्रकृति की मार भी ह ले खेट में जाओ पब्लिक टीवी आपकी आवास